जय अघोर हाड़ू। मेरे जितने भी साधक साधिकाएं हैं, भाई बहन हैं, उन सबको मेरी तरफ से प्रणाम स्वीकारो। मैं साईदास फिर से आप सबके सामने हाजिर हुआ हूँ एक जानकारी लेके। पर आज मैं कुछ ऐसी बातें बताना चाहता हूँ जो कई भाइयों का सवाल है, कईयों की दिल में उठता है पर वो पूछ नहीं पाते। क्या है वो सवाल? दक्षिणा, guru दक्षिणा क्या है? guru दक्षिणा क्यों दे guru दक्षिणा? काफी सारे भाइयों के दिल में ये सवाल एक ना एक बार जरूर उठता है। कुछ ऐसे हैं जो सीधा पूछ लेते हैं और कुछ ऐसे हैं जो चाहते हुए भी पूछ नहीं पाते, उनको शर्म लगता है, क्या गुरुजी बुरा भला सोचेंगे क्या? ऐसे कई सारी बातें हैं। तो सबसे पहले दक्षिणा होता क्या है? दक्षिणा वो होता है जो हम किसी से शास्त्र ज्ञान या शस्त्र ज्ञान या किसी भी तरीके का ज्ञान हम उस किसी से लेते हैं जो हमारे गुरु है। ज्ञान देने वाला कई सारे होते हैं, रास्ते में चलते हुए मार्गदर्शक भी आपको ज्ञान दे सकता है, चाहे तो आप किसी गुरु से भी ज्ञान ले सकते हैं। लेकिन जो भी आपको छोटे या बड़े कोई किसी भी तरीके का ज्ञान देता है वो एक तरह का आपका गुरु ही होता है। अगर आप किसी से कुछ लेते हैं तो देना भी अनिवार्य है, क्योंकि शिव पुराण में खुद शिवजी ने कहा है कहा है कि ये दुनिया लेन देन से ही चलता है। आप किसी से लेते जाओगे लेते जाओगे और देते नहीं जाओगे। यह आपकी भ्रांति है कि आप किसी को नहीं दोगे, लेकिन देना तो है जरूरी आपको, आज नहीं तो कल। वैसे ही बातें हैं ये guru दक्षिणा। पहले के ज़माने में आपने काफ़ी बड़े बड़े गुरुओं का नाम सुना है, परशुराम, चाहे गुरु द्रोण, ऐसे कई सारे गुरुओं का है जिन्होंने अपने शिष्यों से guru दक्षिणा ली है। जैसे कि एकलव्य की बात आता है जब गुरु द्रोण की बात याद आता है, बिना शिक्षा लिए बिना शिक्षा लिए भी अपना अंगूठी guru दक्षिणा में जो दान किया था, वो इतने बड़े महत्व बात है, महानता उसने बड़ा दिखाया था वो शिष्य ने। सालों साल युगों युगों से लोग उसे याद करते आ रहे हैं। वैसे ही चाहे बात पांडवों की हो चाहे कौरवों की हो, सभी ने guru diksha दी है, कोशिश की है कौरवों ने, पांडवों ने करके दिखाया था जब पांचाल राज्य की आशा की थी गुरु द्रोण ने। guru diksha किस चीजों का होता है? गुरु की जो इच्छा होता है, अगर आपकी वो सामर्थ्य है तो आप वही इच्छा को पूर्ण कर सकते हैं guru diksha के तौर पे। तो आज इसी बातों पे मैं आप सब भाइयों को कहना चाहूँगा, जो भी मेरे पास आते हैं कि कुछ सीखने के लिए, तो पहले मैं ये नहीं कहूँगा कि guru diksha पहले दे, पहले मुझसे मिलिए, समझिए, जानिए कि उस युग में क्या तौर तरीका था और आज के युग में क्या तौर तरीका है, क्यों दे हम guru diksha. सबसे पहली बात यह है, गुरु द्रोण भी राजकोष से उनके लिए खाना जाता था, उनके लिए हर महीना तनख्वाह भी मिलता था और साथ में हस्तिनापुर से सौ गाय भी, गौ जो है, गौ जो है उनको दान में दिया गया था। ये जब वो शिक्षा देते थे, शिक्षा के बाद उनके जो शिष्य है वो भी अपने गुरुओं से पूछे थे कि आपको क्या चाहिए guru diksha में, चाहे कौरवों की बात लो चाहे पांडवों की बात लो। कौरवों ने भी पांडवों का साथ एक बार दिया था जब पांचाल के विजय लक्ष्य में गए थे कौरव और पांडव, लेकिन कौरवों ने हार मान लिए थे और हार भी हार भी गए थे सौ पुत्र ने। लेकिन पंचु पांडव पांचाल राज्य जीत के अपने गुरु को guru diksha दिए थे। तो आप सबको ये बात याद हो, याद होगा शायद। ऐसे कई गुरुओं का कहानी, अगर मैं कहानी बताता जाऊंगा तो बात खत्म नहीं होगा। आज की दौर पे क्या चल रहा है? आज की दौर पे कोई हमसे जुड़ रहा है और guru diksha ले रहा है। guru diksha ऐसे नहीं होता है। guru diksha कैसे होता है मैं बताता हूं। सालों से हमारे जो कड़ी मेहनत से एक मंत्र को तैयार करते हैं, वो हम नहीं, मेरे को मेरे गुरुओं ने दिए थे, मेरे गुरुओं को उनके गुरुओं ने दिए थे। वो सब एक चेन से जुड़े हुए हैं और वो मंत्र में इतना ऊर्जा है, कोई भी उस guru mantra को जप करता है तो उसका चमत्कार वो खुद देख पाता है।
तो आप समझ सकते हैं कि गुरु मंत्र में क्यों कहा गया है कि 33 करोड़ देवी देवता का वास है। और गुरु मंत्र के लिए सबसे पहले हमारी पंथ में एक हवन होता है जिसमें 1008 आहुति दिया जाता है शिष्य के नाम पे। फिर उस शिष्य के नाम पे मंत्रों को जागृत करके सारा गुरुओं को दान दिया जाता है। मेरे जो दादा गुरु, परदादा गुरु, पर पर दादा गुरु जो है, इन सबको दान दिया जाता है, वस्त्र और खाना भोजन दिया जाता है। और हवन होता है, 1008 आहुति पड़ता है। हवन में हवन सामग्री का इस्तेमाल होता है, घी, आम की लकड़ी, ऐसे कई सारे चीज़, औषधि से लेके काफ़ी सारा खर्चा होता है। तो वो बात मैं आप सबको पूछना चाहूँगा कि guru diksha लेने तो आते हैं आप, पर ये खर्चा कौन देगा? क्यों आज के जो टॉपिक रखा गया है दक्षिणा एक प्रथा नहीं, ये सच है। क्यों आप लोग ये समझने को तैयार नहीं है? जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते, परसों की बात है, मैं बाहर खड़ा था, एक डॉक्टर साहब मिले और उसी समय उनसे मिलने के लिए एक व्यक्ति आए और बोले कि डॉक्टर साहब आप हमारे बेटी को बचा लीजिए, जितना भी खर्चा होगा हम देने को तैयार हैं। तो डॉक्टर साहब ने हंसते हुए इशारा करे कि ये मामला मेडिकल नहीं है, ये मामला जो है ऊपरी बाधा है। तो मेरी तरफ इशारा करे तो वो सज्जन ने मुझे पूछे कि गुरुजी आप मेरी को आप मेरी बेटी को बचा लीजिए, आपकी बड़ी कृपा होगी। दोनों बात में क्या अंतर था? डॉक्टर को कहा जा रहा है, मुझे बहुत हंसी आया, मन ही मन मैंने हंसा, सामने व्यवस्था है लोगों की, तो मैं हंस नहीं, हंस के किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहता था, तो हंसा भी नहीं मैंने। इन दोनों बातों में ये पता चलता है डॉक्टर को पैसा देना जरूरी है अगर वो किसी का इलाज करता है, लेकिन गुरु अगर किसी का इलाज करता है तो वो पैसा नहीं लगता है, वो मुफ्त में आता है। <laughs> यही बात है, मुझे सुन के हंसी लगा उस दिन, पर मैं हंस नहीं पाया क्योंकि किसी का व्यवस्था था। एक लड़की के ऊपर ऊपरी बाधा था, उसको समझ में नहीं आया। बड़े घर के लड़-, मतलब लोग हैं, वो सोचे कि मेडिकल केस है, क्यों बच्चे बार बार ऐसे हंसता है, रोता है, अंधेरे कमरे में बैठता है, चिड़चिड़ापन आ जाता है। इसका कारण डॉक्टर को पूछे तो डॉक्टर ने काफ़ी सारे पहले भी उसका इलाज किया था, लेकिन कोई लाभ नहीं मिला था। फिर मेरे पास आए तो मुझे पैसे की बात नहीं कहा उन्होंने। उन्होंने डॉक्टर को जब कहा कि डॉक्टर साहब मेरी बेटी को बचा लीजिए, जो खर्चा होगा मैं देने को तैयार हूँ, लेकिन जब मेरे पास आए तो मुझे ये बात कहा कि गुरुजी हमारी बेटी को बचा लीजिए, आपकी बड़ी कृपा होगी। बस मैं कृपा करता फिरूँ और डॉक्टर पैसा लेता फिरे। क्यों? हमारा मेहनत मेहनत नहीं है क्या? ये बात आप सब भी समझ सकते हैं ना।
हम भी सालों से काफ़ी सारा प्रयत्न करते आ रहे हैं, काफ़ी सारा मेहनत किए इस मुकाम पर पहुंचने के लिए। और इसका मतलब ये नहीं कि पैसों के लिए ही इस मुकाम पे आए हैं। हाँ, लोगों की भलाई करने के लिए आए हैं, लेकिन हमारे घर, हमारे परिवार, हमारे जो परिस्थिति है वो कौन देखेगा। इसी हालत पर भी एक शिष्य ने मुझे एक सवाल किए थे, कुछ सवाल किए थे, वो बहुत अच्छा लगा। उन शिष्यों की बात मुझे बहुत बहुत ही पसंद आया, पर उन्होंने बातें करने में थोड़ा सा उनका पूर्ण ज्ञान नहीं था। चलिए उन शिष्यों के पास जाते और ये वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको ये जो दक्षिणा का प्रथा क्या है आपको समझ में आएगा। चलो मैं दिखाता हूँ व्हाट्सएप के जरिए। देखिए, ये भाई साहब पहले मेरे पास आए आ, अगस्त बीस को। पूजनीय गुरुदेव जी सादर प्रणाम। गुरु जी हम नया साधक है और हम दीक्षित भी है। एक अघोरी जी द्वारा हम आपको अर्धनारीश्वर त्रिकाल ज्ञाता साधना करना चाहते हैं, कृपया पूरा विधि विधान मंत्र सहित लिखित रूप में प्रदान करें जी, आपके महान कृपा होगा। जैसे कि Hamare Channel में कहा गया है कि तीन साधना आपको मुफ्त करवाया जाएगा, एक तो महाकाली साधना, एक तो शिव जी की साधना, तीसरा जो है गणपति जी का साधना। तो मैंने मेरे वाक्य का पूर्ण करते हुए मैंने उनको ये साधना दिया। मेरा, मैं पूरा विधि विधान भेज देता हूँ, पर आप गुरु के बिना ये साधना ना करें। मैं पहले ही लिखा था, तो विधि विधान ये मैंने लिख कर भेज दिया उनको। फिर उसके बाद उनका मैसेज आया, पूजनीय गुरुदेव जी प्रणाम। गुरु जी आपने तो ये तो हमें बता बतलाए ना ही कि प्राप्ति प्रतिदिन कितने माला जाप करें, मैंने सब लिखा था। मतलब ये <laughs> सवाल पे सवाल करते जा रहे। फिर मैंने कहा ये सारे बात आप अपने गुरु से पूछ लीजिए और उनके मुख से मंत्र का दीक्षा लीजिए। मैंने ये बात इसीलिए कहा, तंत्र क्षेत्र में बिना गुरु के कोई भी साधना सफल नहीं होगा, चाहे तामसिक, चाहे सात्विक, चाहे राजसिक, चाहे अघोर पंथ हो, चाहे कोई सा भी पंथ हो। गुरु के मुख से मंत्र नहीं लेने से मंत्र कभी सिद्ध नहीं होगा, ये बात ध्यान रखिएगा मेरी बात। तो मैंने ये बात उनको कहा, मंत्र दीक्षा तो हम ले रखे हैं गुरुजी, पर हमारे गुरुजी से ये उन्होंने लिखे बहुत, बहुत मतलब बातें बहुत कम होती है। मैंने कहा मुझसे सीखना है तो मुझे आपको गुरु धारण करना पड़ेगा। मैंने उनको ये कहा, तो इन्होंने ये काफ़ी सारे बात लिख रखे, जिनका चौथा शिष्य गुरु अघोर पद्धति है, आ, उन्होंने हमसे कभी कुछ नहीं लिया शिष्य, ऐसा कुछ काफ़ी कुछ लिख रखे। तो मैंने ये कहा मेरा जो ये पद्धति है तंत्र शास्त्र में मेरा जो है गुरु का महत्व दिया गया, मैंने काफ़ी सारे बातें लिख रखा है और मैंने दक्षिणा भी बताए रखे।
गुरु को भी लेते नहीं, वो सिर्फ देते हैं, ये बात उन्होंने कहा। तो मैं मुझे ये बात कहना चाहूँगा, गुरु गुरु होते हैं और गुरु इंसान होते हैं। कहा गया है कि गुरु भगवान के ऊपर है, लेकिन वो भगवान नहीं है, वो एक इंसान है। और वो जो खाना खाते हैं वो भी पैसों से खरीदा जाता है, उसके घर में जो इलेक्ट्रिक बिल देना पड़ता है वो भी पैसों से दिया जाता है। और एक बात है, जो सब्जियां, जो खर्चा होता है कपड़े खरीदने में, वो मुफ्त नहीं आता है, वो भी पैसों से ही लगता है। तो गुरुजी ज्ञान देने में कोई खर्चा नहीं होता है, लेकिन आपको जो समय दिया जाएगा उस समय का कीमत कौन देगा? तो ये बात मैंने उनको, यही बात कहा था मैंने उनको कि आपको विधि में फ्री में भेज दिया गया, उन्होंने कहा भेज दिया गया है, पर आप ये साधना बिना गुरु के नहीं कर सकते। मैंने पहले भी कहा था, किसी भी गुरु से दीक्षा और आज्ञा लेकर ये साधना करें। मैंने उनको ये बात लिखा, तो उन्होंने लिखा पूजनीय गुरु जी कि आप हमें अपना शिष्य बनाएंगे। मैंने कहा शिष्य बनाने का ये तरीका है, इतना खर्चा आएगा, मैंने बता दिया उनको। तो उन्होंने कहा ये अच्छा इंसान है, इनको कोई Comment, बुरा Comment ना करे, बुरा मैसेज ना भेजे इनको, ये मेरा रिक्वेस्ट है पर्सनली। मैंने इनकी बात रख रखा हूँ, इनकी बात इसीलिए रखा हूँ क्योंकि काफ़ी सारे भाइयों के दिमाग में यही ख्याल आता था, इसीलिए मैंने इनकी बात सबके सामने रखा। उन्होंने लिखे तो मैंने उनको लिखा ये गलत सोचे आपके, नहीं गुरुजी क्या? तो उन्होंने लिखा पूजनीय गुरुजी प्रणाम, गुरुजी आपने कहा था कि जब भी खीर बन जाए, तो उन्होंने दूसरा एक सवाल लिखा था मुझे, तो मैंने उनको ये जवाब दिया कि वो गुप्त बात है, आपको तभी बताया जाएगा जब आप guru diksha लेंगे। तो उन्होंने काफ़ी सारे बात मुझे बताया और एक रिक्वेस्ट भी किए थे, इसमें लिखा है, साफ साफ आप पढ़ लीजिएगा व्हाट्सएप में क्या लिखा था। तो मैंने कहा मेरा मेहनत का मूल्य कौन देगा? मैंने उनको कहा कि जो मैं आपको सिखाऊंगा वो मेरा मेहनत होगा, जो मेरे समय का समय जो मैं आपके लिए पीछे लगाऊंगा उसका मेहनत का मूल्य कौन देगा, ये बताने का कष्ट करे। मैंने उनको ये लिखा, जितना समय मैं आपको दूंगा आपके सवाल का जवाब उस समय का मूल्य कौन देगा मुझे। मैंने उनको ये सवाल लिखा, आपके मेहनत का फल ऊपर वाला देगा मुनिवर। उन्होंने ये लिखा जी जिसकी आपने सिद्ध कर रखे। मैंने उनको ये जवाब दिया, मैं आपको मुफ्त में अपना समय क्यों दूं। मैंने उनको ये लिखा, और उसने जो लिखा था मैंने उसके बदले लिखा वो तो मुझे मिल चुका है, पर आपको क्यों समय दूं। मतलब मैंने उनको ये लिखा है, ऊपर वाले को समय दिया था, उसने उसके फल मुझे दे चुके हैं। मैंने उनको ये कहा आप मुझे क्या देंगे, मैंने उनको ये सवाल पूछा। तो गुरुवर आपने समय का अपना कहा, बुद्धिहीनता का कहलाता है। मुझे ये जवाब दिए। मैंने कहा समय जो है वो इंसानों के लिए ही बनाया गया है। जब इंसान है उसको इंसान के लिए बनाया गया समय, अगर इंसान अपने समय को अपना समय ना कहे तो क्या कहेगा? क्यों कहा मैंने इन, एक इन समय इंसानों के लिए बनाया गया है। आप समझ सकते हैं कोई बच्चा पैदा होते ही मर जा रहा है तो कोई बच्चा दस साल में मर जाता है, कोई बच्चा बारह साल में मरता है, कोई बच्चा बड़ा होकर मरता है शादी के बाद, तो कोई बच्चा बूढ़ा होकर मरता है। वो जितना समय अपनी माथे पे लिख कर लेके आया है वो उतना दिन ही जिएगा। शास्त्र में कहा गया है कि अगर एक पल भी मृत्यु का समय बचा हुआ है तो आपकी जान कोई जानवर कोई शस्त्र अस्त्र नहीं ले सकता है। तो मैंने इसीलिए कहा उनको ये बात। तो उन्होंने कहा, उन्होंने ये कहा, गुरुवर आपने समय को अपना कहा, ये बुद्धिहीनता का काम है, मुनिवर आपने प्राप्त किए हैं वो लोगों की भलाई के लिए ही बनना वो किस काम का। तो मैंने कहा सिद्धि मुझे खुद के मेहनत पे मिला है, ना आप आपके ना लोगों की मेहनत पे मुझे मिला है। मैंने उनको कहा, तो आप शिव जी को प्रसन्न करके, मैंने उनको फिर भी कहा प्रसन्न करके उसको ज्ञा, उसको उससे ज्ञान धारण करने के लिए वरदान लीजिए। मैंने उनको ये बात कही, क्योंकि शिव जी को गुरु धारण कर सकते हैं, मेरे कहने का मतलब ये था। तो उसने मुझे सवाल ये लिखे कि मज़ेदार सवाल थे, क्या लेकर आए थे, ये देखिए, ये पढ़ लीजिएगा, क्या लेकर आए थे आप और क्या लेकर हम जाएंगे, क्या तेरा और क्या मेरा, मुनिवर ज्ञान पे सबका अधिकार होता है। मैंने उनको ये पूछा, ये जवाब उनका ये दिया मैंने, जब शास्त्र आलोचना हो रहा है तो शास्त्र के हिसाब से जवाब देना मेरा कर्तव्य था। तब मैंने उनको ये जवाब दिया, क्या लेके आया हूँ, मेरा कर्म का फल मैं लेके आया हूँ, क्या लेके जाऊंगा, मेरा कर्म का फल ही मैं साथ में लेके जाऊंगा, उसके अलावा कुछ भी नहीं। हाँ गुरुजी, ये उन्होंने कहा, आपने ये बिल्कुल सही कहा, पर आप अहंकार के बस में होते जा रहे हैं और ये किसी विवेकशील मनुष्य का पहचान नहीं है। आप अग्रणी है, विदूषक है, मत बनिए गुरुवर, उन्होंने कहा। मैंने कहा सबका कर्म ही उसका कहा गया है और वो उस उसको लेके जाएगा। मैंने उनको ये बात जवाब दिया। मेरा कर्तव्य है अपना परिवार का भरण पोषण करना, उसके लिए धन का जरूरत पड़ता है। तो उन्होंने कहा हाँ आ, मैं आपको सत्य दिखा रहा हूँ ना कि अहंकार, मैंने ये कहा। तो मैंने उनकी बात पे हंसा और अग्रणी है विदूषक मत बनिए गुरुवर, मैंने हंसा थोड़ा सा। जिनके पास इतनी सिद्धियां है, ये सवाल सबके मन में कभी ना कभी उठ रहा होगा। उन्होंने लिखा है जिनके पास इतनी सिद्धियां है उन्हें भला धन की क्या आवश्यकता गुरुदेव। तो मैंने कहा सिद्धियां अगर धन देता होता तो सारा मुनि ऋषि सिद्धियों की मदद से अमीर होते। मैंने उनको ये बात कहा। तो उन्होंने लिखा, चांद मुस्कुराते से अभिमान नहीं छुपा सकता है गुरुवर। तो मैंने उनको कहा, जो सिद्धियों से धन कमाते हैं वो अपना पुण्यों का ह्रास करते हैं, मतलब अपनी शक्तियों का, अपना मंत्री शक्ति को इस्तेमाल करके अगर धन कमाता है कोई, तो वो अपने पुण्य का पुण्य धीरे धीरे खोता जाता है, उसको कम होते जाता है। ये गुरुओं के लिए है। साधारण मनुष्य अपने जीवन यापन करने के लिए अपना पुण्य के फल सिद्धि साधना करके धन की कमी को पूरा कर सकता है, ये बात सच है। लेकिन ये गुरुओं के लिए अलग है। गुरु अपना पुण्य का इस्तेमाल तभी करे जन कल्याण के लिए, ना कि धन उपार्जन के लिए। तो मैंने ये था, मेरा ये सोच था। तो उन्होंने कहा, मैंने उन्होंने कहा जो सिद्धियाँ धन कमाते हैं वो पुण्य ह्रास करते हैं, ये शायद आपने पढ़ा नहीं। तो उन्होंने क्या लिखा, तो क्या आपने जिन मनुष्य को जो जिन सिद्धि और ना जाने तरह तरह की सिद्धियाँ दे रखी है, क्या ये खूब सारे धन देगा? यदि सब फिर निरर्थक है, आप और मिथ्या से सही है, मुझे ये लिखे उन्होंने। अच्छी बात कहा है, इनसे बात करके मुझे अच्छा लगा था। आ, तो ये शायद मैंने कहा ये शायद आपने पढ़ा नहीं कि जो सिद्धियाँ से धन कमाते हैं वो अपने पुण्य को ह्रास करते हैं। ये साधारण मनुष्य के लिए उपयोगी है, लेकिन गुरुओं के लिए नहीं है। साधारण मनुष्य अपने जीवन यापन व्यतीत करने के लिए, घर घर परिवार पालन करने के लिए वो साधना की मदद से धन कमा सकता है। साधना की मदद से अपने सांसारिक और भौतिक सुख में, भौतिक स्तर पे वो सुख ला सकता है, लेकिन गुरुओं के लिए ये नहीं है। ये मैं नहीं कहा कह रहा हूँ, ये शिव पुराण में कहा गया है। अगर गुरु अगर मौज मस्ती करने लगे तो उसका सिद्धियाँ तो धीरे धीरे ह्रास होते जाता है और उसमें अहंकार आ जाता है और भी बहुत सारे नुकसान होता है इस गुरुओं के लिए। तो ऐसे काफ़ी सारा बात होता रहा। मैंने कहा मेरे सिद्धियाँ का नहीं, ज्ञान का देने का समय लगता है। मैंने ऐसे काफ़ी सारा बात उनसे कहा। फिर उन्होंने उनका फ़ोटो भेजा, मुझे अच्छा लगा उनसे बात करके। फिर आखिर में मुझे अच्छा लगा, फिर मैंने शिव जी के साधना दी। तो ये बात कभी ना कभी आपके दिल में, दिमाग में आया होगा कि गुरुआ ज्ञान का पैसा लेते नहीं, गलत बात है। ज्ञान सबके लिए सबके लिए है और मुफ्त है। शिव जी ने भी ज्ञान का किसी से भी पैसा नहीं लिया। लेकिन गुरु तभी अपने शिष्य से पैसा लेते हैं जब किसी को समय देते हैं और सामान सामग्री का भी खर्चा लगता है। ये बात आप सब समझ गए होंगे। गुरुओं का भी परिवार होता है, गुरुओं का भी पेट होता है और उनके लिए भी जो खर्चा लगता है जैसे कि नॉर्मल इंसानों के लिए लगता है। तो ये बात कह के किसी गुरु से पूछ के उनकी अपमान ना करे। खुद आप समझदार है। अच्छा लगता है तो हमारे साथ जुड़िएगा, अच्छा नहीं लगता है तो कहीं और देखिए, किसी को बुरा भला मत कहिए।
किसी के साथ आपको रहने में अच्छा लगता है तो साथ में रहिए, नहीं तो उसके साथ छोड़ दीजिए, लेकिन किसी को बुरा भला मत कहिए। इस व्यक्ति से जिन्हों जिससे मैंने बात किया, इन्होंने मुझे कोई बुरा भला नहीं कहा, अच्छे से मुझे अपना सवाल का जवाब मांगा, मैंने उन उनका सारा सवाल का जवाब दीजिए दिया और उन्होंने भी अच्छा कहा और मैंने भी उनको खुशी होके शिव जी के साधना प्रदान किए मुफ्त में। तो आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ। दक्षिणा एक प्रथा नहीं है, ये एक सच है जो सबको मानना चाहिए। जय योग।